चलिए तो गुड इवनिंग सभी को, सभी बच्चों को good evening, good evening, good evening. तो कैसे हैं आप सभी भाई, कैसे हैं आप सभी? सभी को गुड इवनिंग कहते हुए स्वागत करते हैं आज की आपकी अपनी क्लास में। और मैं विवेक सिंह फिर से लेके आ गया हूं क्या बच्चे आपके साथ साइंस के बहुत ही धुआंधार सेशन को। तो चलिए फटाफट शेयर करते रहेंगे अपनी इस क्लास को। चलिए बच्चे ध्यान देंगे क्या है, तो आपके टॉप एजुकेटर टॉप बैचेस के साथ आ रहे हैं। आपका best best platform for SSC preparation है आपका अनअकैडमी। आगे की बात की जाए ऑल स्टार्स बैचेस, सारे स्टार्स जुड़ेंगे आपके साथ और ये सात जुलाई से ये बैच आ रहा है आपका। अगर आगे की बात की जाए बच्चे क्या, अगर आगे की बात की जाए तो ध्यान देंगे आपका क्या, आपके संकल्प वन थाउजेंड सिलेक्शन बैच है, आप इस बैच को भी ले सकते हैं। आपके पास सफलता बैच है, ये भी सात जुलाई दो हज़ार इक्कीस शुरू हो रहा है और इसकी ड्यूरेशन कितनी है, पूरे के पूरे एक साल की ड्यूरेशन है। अगर और बात की जाए और बात की जाए बच्चे इसके बारे में तो price hike coming soon in July. Sir आपके प्राइस हाइक आने वाली, इससे पहले आप इन बैचेस में एनरोल हो जाएंगे। छोटे लाल रजवार पहला को गुरुजी नमस्ते बच्चा। आगे की बात करेंगे क्या है बच्चे, तो आपके चौबीस महीने का जो है सर ये तीन सौ पच्चीस रुपये का सब्सक्रिप्शन और बारह महीने का पाँच सौ बयालीस रुपये का सब्सक्रिप्शन। आप क्या, आप अपना कोड वी आई बी टेन, आप इस कोड को लगाना नहीं भूलेंगे। आप V I B ten code लगाकर कोई भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। चलिए सर आपको जो सबसे पहला क्वेश्चन आ रहा है, इसके पहले क्वेश्चन आज के दो, दो सेट में हो गए हैं। चलिए रॉयल स्पीड वाला जय सर, आ, सर मैं आ गया हूँ। बहुत बढ़िया बच्चे, सभी का स्वागत है, सभी का welcome करता हूँ। चलिए बहुत अच्छा बच्चे, वेरी गुड, सभी बच्चे आ चुके हैं और सभी बच्चों का हार्दिक अभिनंदन इस्तकबाल करता हूं मैं। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो आपका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चे, तो जो पहला क्वेश्चन है वो आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है बच्चे, तो ध्यान देंगे कि शब्द आर एच फैक्टर संदर्भित संदर्भ क्या संदर्भित है। The term R H factor refers to. बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे। Rhesus factor, rhesus factor, rheumatoid factor, व्रिक factor या रहम्बिक फैक्टर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे ये, और बहुत सारे एग्जाम में पूछ रखा है आपसे। तो फटाफट इसका आंसर कर, करना चालू करेंगे। चलो बच्चे फटाफट सेशन को शेयर करो और इस सेशन से जुड़ना चालू करेंगे। बहुत बढ़िया बच्चे, चलिए सभी बच्चे जुड़ चुके हैं और आइए इसका आंसर निकालते हैं। तो इसका आंसर सर सही क्या होगा, तो रिसस फैक्टर। देखो रिसस फैक्टर क्या है, देखो जो आर एच फैक्टर, इसे क्या कहते हैं, तो इसे आर एच फैक्टर कहते हैं। ये कहां से निकाला गया था, तो ध्यान देंगे कार्ल लैंड स्टीनर, एक साहब थे जिनका नाम था कार्ल लैंड स्टीनर, नाम याद रखेंगे। तो कार्ल लैंड स्टीनर नाम के एक साहब थे। तो कार्ल लैंड स्टीनर ने किस बंदर में से, तो रीसस, रीसस मैकोका, रीसस मैकोका नाम का एक बंदर था। तो रीसस मैकोका के बंदर थे, इन्होंने आर एच फैक्टर को निकाला। और आर एच फैक्टर क्या करता है, तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव ब्लड ग्रुप को बताता है, जिनकी जिसके प्लाज्मा की सतह पर आर एच फैक्टर मौजूद हुआ। क्या कह रहा हूं, तो जिस प्लाज्मा की सतह पर आर एच फैक्टर मौजूद हुआ वो क्या होगा बच्चे, तो वो आपका पॉजिटिव ब्लड ग्रुप होगा था, जिस पर ये आर एच फैक्टर नहीं मौजूद हुआ वो क्या, वो निगेटिव ब्लड ग्रुप का फैक्टर होगा। तो रिसस मैकोका बंदर से कार्ल लैंडस्टीनर ने आर एच फैक्टर की खोज की थी और इसीलिए इसे आर एच फैक्टर कहा जाता है। और ध्यान देंगे कि क्या जैसे जो विपरीत आर एच वाले लोगों को विवाह बुरा माना जाता है कि अगर विपरीत विपरीत आरएच वाले व्यक्ति आपस में विवाह करते हैं तो क्या होता है, तो पहली संतान तो नॉर्मल होती है, लेकिन जो दूसरी संतान होती है वो क्या होती है, तो दूसरी संतान आपकी इसमें डेथ कर जाती है, मर जाती है। गुंजन, दीक्षा, सभी बच्चों को गुड इवनिंग है, गुड इवनिंग है। क्या सभी बच्चों को नोटिफिकेशन पहुंचा था? बिल्कुल सभी बच्चों को नोटिफिकेशन पहुंच चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, तो ध्यान दें क्वेश्चन से पहले रिपोर्ट एंड विन। अगर कोई टीचर आपको गलती से गलत कंटेंट पढ़ा रहा है या आपको क्या आपको मिसलीड कर रहा है या आपको हेट स्पीच दे रहा है, तो आप उस टीचर के खिलाफ क्या कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं। और आइए सर आगे बढ़ते हैं। पूनम देवी, राधे राधे सर, राधे राधे पूनम बच्चे, कैसे हो पूनम बच्चे, जल्दी बताओ। समान वयस्क मनुष्य में लाल लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या कितनी होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मैंने करा भी रखा है इस क्वेश्चन को। तो ध्यान देंगे क्या, तो 5.5 मिलियन कितनी संख्या होती है मेरे लाडलों? तो जो आरबीसी होती है ना, आज ही दोपहर में से बहुत अच्छा क्वेश्चन कराया था मैंने, जो आपकी आरबीसी होती है तो मेल्स में 5.5 मिलियन, जबकि फीमेल में कितनी होती है, तो फीमेल में कहा जाता है ये कि 4.5 से 5 मिलियन के बीच में किसमें होती है, तो फीमेल्स में होती है। और आरबीसी का दूसरा नाम क्या होता है, तो आरबीसी का दूसरा नाम एरिथ्रोसाइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट। और ध्यान देंगे कि क्या मैमल्स की आरबीसी में, किसकी आरबीसी में, तो मैमल्स की आरबीसी में क्या नहीं पाया जाता, तो मैमल्स की आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। लेकिन इसका अपवाद ऊंट और लामा दो प्रकार के जीव होते हैं। आरबीसी में हीमोग्लोबिन की मौजूदगी की वजह से, आरबीसी में हीमोग्लोबिन की मौजूदगी की वजह से हमारे रक्त का रंग कैसा होता है, तो रक्त का रंग लाल पाया जाता है आरबीसी में हीमोग्लोबिन की मौजूदगी की वजह से। आओ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि रक्त में थक्का रोधी पदार्थ कौन सा है। आज सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन एनाटॉमी करा रहा हूं। चलो बच्चे जल्दी बताओगे कि रक्त में थक्का रोधी पदार्थ कौन सा है, इसमें से कौन सा ऐसा पदार्थ है जो एंटीकोगुलेंट का कार्य करता है। जल्दी बता दोगे कि इनमें से कौन सा ऐसा पदार्थ है जो एंटीकोगुलेंट का कार्य करता है। बहुत अच्छा बच्चों, वेरी गुड, जुड़ते रहेंगे, सेशन को शेयर करते रहेंगे। बहुत बढ़िया बच्चों, वेरी गुड। छोटे लाल रजवार कह रहे हैं ग्लोबिन, रोनी रोनी स्पीड फाइटर कह रहे हैं ग्लोबिन। क्या बच्चे आप सही हो? क्या आप सही हो? एक बार अपने आप को चेक करो, क्या आप सही हो इस क्वेश्चन पे? हाँ जी, मैंने एंटीकोगुलेंट पूछा है बच्चे, मैंने प्रतिस्कंदक पूछा है, ना कि मैंने क्या एंटी क्लॉटिंग पूछा है, मैंने प्रतिस्कंदक पूछा है, ध्यान देना इस बात का। पूनम देवी कह रही है चौसठवें का डी। अभी तक किसी बच्चे का मुझे सही आंसर नहीं मिला है, इस बात का आप ध्यान रखना। सारे बच्चे अभी तक क्या कर रहे हैं, तो सारे बच्चे अभी तक गलत आंसर कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, चलो तो मैं एंटी कोगुलेंट पूछ रहा हूं, ना कि मैं आपसे एंटी क्लॉटिंग पूछ रहा हूं। एंटी क्लॉटिंग होता तो आप सही थे। तो चलो रोनी बच्चे ने अपने आप अपने क्वेश्चन को सही किया। हिपैरिन, देखो मैं अभी जब दोपहर का जो सेशन, सॉरी जो मैं शाम को सेशन लिया हूं सात बजे, वहां पे मैंने इसके बारे में बताया है। क्या बताया है मैंने हिपैरिन के बारे में, ध्यान देना। जो हिपैरिन नाम का प्रोटीन, हिपैरिन नाम का प्रोटीन क्या नहीं होने देता, तो आपके शरीर के अंदर रक्त का थक्का नहीं जमने देता। देखो जो अब बच्चे क्या, जो बच्चे फाइब्रिनोजेन कह रहे थे, ग्लोबिन भी तो गलत था। देखो जो फाइब्रिनोजेन होता है, ये रक्त जिसकी कमी से जब आपको चोट लगती है और रक्त जब बहता है तो बहना नहीं रुकता, रक्त का बहना नहीं रुकता। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं कि आपकी बॉडी के अंदर, आपकी बॉडी के अंदर जो रक्त क्या जमता नहीं है, ब्लड सेल्स आपस में चिपकती नहीं है, तो क्यों नहीं चिपकती हैं? तो हिपैरिन नाम के प्रोटीन की मौजूदगी से। जो हिपैरिन नाम का प्रोटीन है ये एक प्रकार का एंटी कोगुलेटिंग एजेंट है जो रक्त को क्या नहीं होने देता, चिपकने नहीं देता। और इसकी फॉर्मेशन कहां से होती है, तो नाम याद रखेंगे, जो लीवर यानी यकृत है, तो यकृत से क्या हिपैरिन नाम के चीज का निर्माण होता है। बहुत ही अच्छा बच्चों, वेरी गुड। चलो आगे बढ़-, बढ़ेंगे और आगे देखेंगे, और सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दो अपने ग्रुप्स में। The red colour of human blood is due to, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, ये तो गलत नहीं करोगे, मुझे आप पे पूरा भरोसा है, ये गलत नहीं करोगे। फटाफट सेशन को शेयर कर दो, लाइक के साथ ठोका पीटी करो और जल्दी से इसका आंसर करो। आज रीजनिंग का भी टेस्ट है और बहुत ही शानदार क्वेश्चंस लेके आऊंगा उसमें भी। चलो छोटे लाल रजवार, हिमांशु साहू, गुड इवनिंग लाडले, good evening. Option number B, तो जितने बच्चे ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन बच्चे, आपके ब्लड का रेड कलर किस वजह से होता है? तो ब्लड का रेड कलर किस वजह से होता है? तो हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। और हीमोग्लोबिन में ही पाया जाता है क्या बच्चे? तो आपका आयरन, आयरन पाया जाता है हीमोग्लोबिन में, जिसकी वजह से ब्लड का रंग कैसा, तो रेड। और हीमोग्लोबिन से ही आपके आयरन की कमी से ही आपको एनीमिया नामक रोग भी हो जाता है। इस बात का आप ध्यान रखोगे। गुंजन, पूनम, बहुत ही अच्छा बच्चे, शानदार, आलीशान, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ऊंची जगहों तथा ऊंचाई वाले स्थान पर मनु-, मनुष्य मानव में लाल रक्त कणों के होंगे, क्या होंगे? आकार में बड़े, आकार में घटेंगे, संख्या में बढ़ेंगे, संख्या में घटेंगे। ये क्वेश्चन एग्जाम वाला है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। और अभी तो आ, क्या एसएससी की भी डेट डिक्लेयर हो गई है। जल्दी बता दो, ये एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। सर जी आज सारे आंसर मैं बताऊंगा, बिल्कुल बताओ बच्चे, बस सही बताना।
चलो बहुत बढ़िया, फटाफट इस सेशन को शेयर करते रहेंगे। बहुत बढ़िया, हैप्पी राजपूत गुड इवनिंग। तो सो गुड इवनिंग बच्चे। चलो ऑप्शन नंबर सी, संख्या में बढ़ेंगे, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो बच्चे, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो। क्या होगा, संख्या में बढ़ेंगे, क्योंकि आप जब ऊंची जगहों पे जाओगे तो क्या होगा, सुनो मेरे को, जैसे मान लो कि मैं यहाँ लोअर एल्टीट्यूड पे हूँ, मैं लोअर एल्टीट्यूड से हायर एल्टीट्यूड पे जाता हूँ तो मुझे सांस लेने में दिक्कत होगी, एनॉक्सिया होगा, तो मैं क्या, मैं अपने हार्ट को क्या करूंगा, मैं अपने लंग से ज्यादा एयर लूंगा, और जब ज्यादा एयर लूंगा तो हमारे हार्ट पे ज्यादा प्रेशर बढ़ेगा, जिससे क्या हमारे बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन ज्यादा तेज होगा, जिससे हमारे ब्लड में क्या होगा बच्चे, तो हमारे शरीर में ब्लड की मात्रा बढ़ेगी, और जब ब्लड की मात्रा बढ़ेगी तो आरबीसी की मात्रा बढ़ती जाएगी। इसलिए आप देखते हो जो पहाड़ी लोग होते हैं उनके गाल कैसे होते हैं, तो गुलाबी गुलाबी से या रेड रेड से गाल होते हैं, क्योंकि वहां पर जैसे आप हायर एल्टीट्यूड पे जाओगे तो आरबीसी की मात्रा इंक्रीज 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 करती जाएगी। इस बात का आप ध्यान रखोगे। बहुत बढ़िया सुरेंद्र वर्मा, बहुत ही अच्छा बच्चे, वेरी गुड। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैथ भी है, साइंस भी है, सब है। अरे 21 बच्चे लाइव हो, लाइक करो यार, लाइक कम है आज तो। चलो आ जाओ, आ जाओ। रक्त कण जो रोगों अथवा बीमारियों के प्रति प्रतिरोधकता करते हैं वो कण क्या हैं, जल्दी बताओगे। What are the blood corpuscles that help to build resistance against the disease. ये भी लो क्वेश्चन आ गया, कौन सा, तो एग्जाम वाला क्वेश्चन आ गया। एक और एग्जाम वाला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आ गया, एग्जाम वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए आ गया। जल्दी बताओगे बच्चे, बहुत बढ़िया। चलो याद करो, याद करो, बहुत अच्छा। रोनी, छोटे लाल, बहुत अच्छा बच्चों, सभी बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। तो क्या जो ल्यूकोसाइट है, ल्यूकोसाइट किसका नाम है, तो याद रखना बच्चे, तो ल्यूकोसाइट किसका नाम है, डब्ल्यूबीसी का। डब्ल्यूबीसी का नाम होता है ल्यूकोसाइट। और ये तीनों तो क्या हैं, ये तीनों डब्ल्यूबीसी के प्रकार हैं, ये तीनों के तीनों डब्ल्यूबीसी के प्रकार हैं, जबकि ल्यूकोसाइट क्या है, डब्ल्यूबीसी है। और मैंने आपको, जब मैं आपको ब्लड पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यूबीसी को क्या कहते हैं, तो इसे मानव रक्त का, मानव रक्त का क्या कहते हैं, तो इसे सोल्जर कहते हैं, सिपाही कहते हैं। किसे, तो मानव रक्त का सिपाही किसे कहा जाता है, तो डब्ल्यूबीसी को। जो डब्ल्यूबीसी है, गुड इवनिंग पप्पू बच्चे, तो जो डब्ल्यूबीसी है लाडले, ये क्या है, ये मानव रक्त का क्या है, सिपाही है, जिस वजह से आपके शरीर को क्या रोग, रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है डब्ल्यूबीसी। और डब्ल्यूबीसी मैंने बताया है पांच प्रकार के होते हैं, जिसमें सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी मोनोसाइट और सबसे छोटी लिम्फोसाइट, आपको मैंने बता रखा है। बहुत बढ़िया, सचिन कुमार भी आ गए हैं, ऐसे ही जुड़ते रहेंगे। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आया हूं। लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी मैंने आपके साथ पहले डिस्कस कर रखा है, इस टाइप के क्वेश्चंस को मैंने बता रखा है आपके साथ। तो फटाफट शेयर कर दोगे और क्या क्लास को एंजॉय करते रहोगे। बहुत अच्छा बच्चे, वेरी गुड। जल्दी जल्दी बच्चे सेशन को शेयर करेंगे। और क्या आप आज 11 बजे की क्लास जरूर करोगे, रीजनिंग का ऑल इंडिया टेस्ट है। चलो चलो चुन्नू मुन्नू लोग जवाब दोगे, चलो चुन्नू मुन्नू लोग जवाब दोगे। बहुत बढ़िया। छोटे लाल कह रहे हैं डी, गलत हो छोटे लाल। हैप्पी बच्चे, हैप्पी बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है मेरा, हैप्पी बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है। ध्यान देंगे बोन मैरो, अस्थि मज्जा में ब्लड का निर्माण होता है। देखो जो आपकी कौन सी bone marrow, red bone marrow, कैसी बोन मैरो, तो जो रेड बोन मैरो है, लाल अस्थि मज्जा है, ये आरबीसी का निर्माण करती है। आरबीसी का निर्माण कौन करता है, तो लाल अस्थि मज्जा, रेड बोन मैरो। समझो बच्चे ब्लड के फॉर्मेशन की बात की जाए, अगर ब्लड के फॉर्मेशन की बात की जाए तो जन्म से पहले, जन्म से पहले, जन्म से पहले, और दूसरा क्या, दूसरा जन्म के बाद, जन्म से पहले और जन्म के बाद। तो जन्म के बाद ब्लड का निर्माण कहाँ पे होता है, तो जन्म के बाद ब्लड का निर्माण <clears throat> कहाँ पे होता है बच्चे, बोन मैरो में होता है, अस्थि मज्जा में होता है। जबकि जन्म से पहले कहाँ पे होता है इसका निर्माण, तो जन्म से पहले आपके कहाँ पे होता है, तो ध्यान देंगे आपके लिवर में ब्लड का निर्माण होता है। कहाँ पे होता है, तो लिवर में। जन्म से पहले लिवर में ब्लड का निर्माण होगा, जबकि जन्म के बाद बोन मैरो में ब्लड का निर्माण देखा जाता है। नीतीश राज रिकॉर्डेड देख लेंगे, क्या रिकॉर्डेड देख लेंगे। गुड इवनिंग शनाया बच्चे, गुड इवनिंग सर। हमारा कमेंट शो हो नहीं हो रहे हैं क्या? दीक्षा बच्चे आपका कमेंट क्यों नहीं शो होगा, आपका हर एक कमेंट मैं पढ़ता हूँ, क्यों परेशान हो दीक्षा बच्चे, आपका हर एक कमेंट दिखता है और हर एक कमेंट का मैं रिप्लाई करता हूँ, आप सही जवाब दे रहे हो। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन ऊतक का उदाहरण है? यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ब्रेन जिसे कहेंगे दिमाग या मस्तिष्क, दिमाग या मस्तिष्क, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस पे भी थोड़ा सा मैं एक्सप्लेनेशन बताऊंगा। जल्दी बताओगे। 69 का आंसर है युक्ति बच्चे, बी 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 बी, बहुत अच्छा। हिमांशु, युक्ति, सचिन, गुंजन, दीक्षा, दीक्षा, चलो बहुत अच्छा दीक्षा बच्चे, हिमांशु शाहू, सभी बच्चे बिल्कुल सही जवाब कर रहे हैं। तो ध्यान देंगे कौन सा ऊतक का उदाहरण है, तो देखो बच्चे जो ब्लड है, देखो ब्लड कैसा ऊतक है, तो ब्लड कैसा ऊतक है बच्चे, तो ये फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, ये क्या है बच्चे? तो ये फ्लूइड कनेक्टिव, कनेक्टिव टिश्यू है। ये क्या है? तो ये फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तरल संयोजी ऊतक है। क्या है ये? तो यह तरल संयोजी ऊतक है। कैसा ऊतक है? तो यह एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक माना जाता है। कैसा ऊतक माना जाता है? तो तरल संयोजी ऊतक माना जाता है। कनेक्टिव, कनेक्ट संयोजी, संयोजी कनेक्ट मतलब क्या? ऐसा ऊतक, ऐसा टिश्यू जो हेड से लेकर फुट तक हो, जो आपके सर से लेकर आपके पैर तक मौजूद हो, ऐसे टिश्यू को क्या कहते हैं? तो ऐसे टिश्यू को कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। और जो आपका ब्लड है, ब्लड और बोन इसी प्रकार के टिश्यू हैं। जो ब्लड और बोन है वो इस प्रकार के ही टिश्यू हैं। कौन से? तो तरल संयोजी ऊतक प्रकार के ही टिश्यू हैं आपके ब्लड और बोन। बहुत अच्छा बच्चे, वेरी गुड, वेरी गुड बच्चों, चलो बहुत अच्छा। बाकी बच्चे कहाँ गए यार? चलो आ जाओ सारे बच्चे, आ जाओ फिर से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? हीमोग्लोबिन मुख्य निर्माणकर्ता या निर्माणक है। Haemoglobin is an important constituent of, किसका है बच्चे? तो ये भी बहुत आसान सा क्वेश्चन है कि हीमोग्लोबिन किसका कंस्टिट्यूएंट है। बहुत अच्छा क्वेश्चन, कोई बात नहीं नीतीश बच्चे, कोई बात नहीं। कविता गतनी, कविता जी भी आ गई है, हैप्पी, हिमांशु, शनाया, क्वर्ट ईगल, क्वर्ट eagle A, Anand ultra classes, क्वर्ट ईगल, सभी बच्चे सही जवाब दें, छोटे गलत हो बच्चे। चलो हैप्पी सही हो, पूनम देवी सही है। तो ये जितने बच्चे क्या कर रहे हैं, जो भी बच्चे 70 का ए आंसर कर रहे हैं, आरबीसी का मुख्य घटक, अरे ये कैसे गलत कर सकते हो, इतना गलती कैसे कर सकते हो? देखो मैंने आपको बताया था कि जो आरबीसी है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? तो आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, और हीमोग्लोबिन की वजह से ही तो रक्त का रंग कैसा होता है बच्चे? तो रक्त का रंग लाल हीमोग्लोबिन की वजह से ही होता है। तो इसमें क्या सोचना था, ठीक है। और जो प्लेटलेट्स जवाब दे रहे हैं वो गलत जवाब दे रहे हैं। प्लेटलेट्स में कहां से हीमोग्लोबिन को लेके आ रहे हो बच्चों? प्लेटलेट्स में आपके क्या बिंबाणु में कहां से आप लेके आ रहे हो हीमोग्लोबिन को? थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन था ना। चलो आ जाओ अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि universal donor are the people with the blood group, सार्वत्रिक प्रदाता अथवा सार्वभौमिक दाता वर्ग समूह वाला जन अथवा मानव है। तो ओ, ओ ब्लड ग्रुप क्या है? यूनिवर्सल डोनर है। और ओ में कौन सा? तो ओ निगेटिव, जो आपका ओ निगेटिव ब्लड ग्रुप है वो यूनिवर्सल डोनर माना जाता है, सर्वदाता माना जाता है, क्योंकि ये क्या करता है, ये हर किसी को क्या कर सकता है, ब्लड दे सकता है। इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। जबकि एक ए बी क्या है, ये यूनिवर्सल एन एक्सेप्टर है, ये यूनिवर्सल एक्सेप्टर है।
देखो बच्चे, एच एंटीजन वाले ब्लड ग्रुप को क्या कहते हैं? तो ध्यान दोगे, एच एंटीजन वाले ब्लड ग्रुप को क्या कहा जाता है? तो बॉम्बे ब्लड ग्रुप कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो बॉम्बे ब्लड ग्रुप कहा जाता है। बॉम्बे ब्लड ग्रुप किसे कहा जाता है? तो ऐसा ब्लड ग्रुप जिसमें एच एंटीजन पाया जाए, ऐसा ब्लड ग्रुप जिसमें एच एंटीजन पाया जाए उसे क्या कहा जाएगा? तो उसे बॉम्बे ब्लड ग्रुप कहा जाएगा। और ध्यान देना मेरी बात को, मेरी बात को और ध्यान देना, एक इंदिरा ब्लड ग्रुप भी इंडिया में पाया जाता है। इंडिया में इंदिरा ब्लड ग्रुप और क्या बॉम्बे ब्लड ग्रुप, दो प्रकार के ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं। बहुत अच्छा बच्चों, धड़ाधड़ सेशन को शेयर करेंगे, ऐसे ही जुड़े रहेंगे और अंत तक बहुत अच्छे क्वेश्चंस को लेके आया हूं आपके लिए। क्या रक्त में उपस्थित तत्व है? तो रक्त में क्या उपस्थित होता है बच्चे? तो रक्त में आयरन उपस्थित होता है। रक्त के किस अवयव में? तो हीमोग्लोबिन के अवयव में आपका आयरन उपस्थित होता है और इसीलिए रक्त में आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रक्त के में आयरन की कमी से आपका एनीमिया नामक रोग होता है। दिवाकर कुमार वेलकम है बच्चे। नेहा कलभूत आयरन, तो ध्यान देंगे आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो अल्प रक्तता। कौन सा मेरे लाडलों? तो अल्प रक्तता नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो आयरन की कमी से होने वाला रोग है अल्प रक्तता। ध्यान देंगे इस बात का। गुंजन बच्चे बहुत अच्छा, डेस्टिनेशन केमिस्ट्री क्लासेस एफ ई बहुत ही बढ़िया। और अल्प रक्तता और किस विटामिन की कमी से होता है? तो vitamin B three, B six और बी नाइन, ये तीन प्रकार के विटामिन की कमी से आपका कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया नामक रोग होता है। बहुत अच्छा बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? A person of blood group A B can receive blood from a person of A B blood group वाला व्यक्ति किससे ब्लड ले सकता है? ऑप्शन है ओनली ए बी समूह, तो ध्यान देंगे ए बी नेगेटिव वर्ल्ड का सबसे कम पाया जाने वाला ब्लड ग्रुप है। पूरे विश्व में सबसे कम मात्रा में कौन सा ब्लड ग्रुप पाया जाता है? तो पूरे विश्व में सबसे कम मात्रा में ए बी नेगेटिव प्रकार का ब्लड ग्रुप पाया जाता है। चलो बच्चे बताओ अगला, चलो आगे बढ़ते हैं। और क्या केवल ए बी ग्रुप नहीं बच्चे, ओनली ए ग्रुप नहीं बच्चे, ओनली बी ग्रुप नहीं बच्चे, एनी ब्लड ग्रुप किसी भी समूह से। क्या कमेंट जा रहा है बच्चे? आ रहा है आपका कमेंट। तो जो बच्चे ऑप्शन नंबर डी जवाब दे रहे हैं वो सही है। छोटे लाल अपना कमेंट डिलीट कर दिए, कोई बात नहीं बच्चे, गलती होती है, गलतियां इंसान से ही होगी। जब तक अपनी गलतियों से सीखोगे नहीं तब तक सही कैसे करोगे? इसलिए तो लाइव क्लास लेना जरूरी होता है कि गलतियां करो, सीखो कि फिर कभी ना भूलो, है ना, कि फिर कभी ना भूलो, इस बात का ध्यान दोगे। देखो निम्नलिखित में से कौन सी रक्त कोशिका रक्त के जमने अथवा थक्का निर्माण के लिए आवश्यक होती है? यह भी बहुत ही अल्टीमेट क्वेश्चन है। Which of the following blood cells is compulsory for the blood coagulation? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, वेरी गुड, बहुत ही अच्छा बच्चे, धड़ाधड़ सेशन को शेयर करोगे। चलो बच्चे बहुत ही बढ़िया। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ कि निम्न में से कौन सी रक्त कोशिका रक्त के जमने अथवा थक्का निर्माण के लिए आवश्यक होती है? तो क्या प्लेटलेट्स होती है आवश्यक, लाल रक्त कणिकाएं, आपकी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स या लिम्फोसाइट? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और बहुत ही आसान क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया। तो क्या 74 का जो बच्चे ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं, अब यहाँ पे आपका प्लेटलेट सही होगा, जहाँ पे प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन प्रोटीन में बनेगा और वो फाइब्रिनोजेन को बनाएगा, जिससे क्या रक्त का थक्का जम जाएगा, वो एक जाल बना लेता है। तो देखो यहाँ पे आप प्लेटलेट्स बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो। ये क्या, ये चोट लगने के बाद रक्त को बहने से रोकता है, रक्त का थक्का बनाता है। लेकिन हिपैरिन क्या करता था, तो हिपैरिन ब्लड बॉडी के अंदर ब्लड को जमाने कार्य करता है। लेकिन आपका जो प्लेटलेट्स होता है, जब आपको चोट लगती है और जो ब्लड ब्लड बहता है तो उस ब्लड को रोकने का कार्य कौन करता है, तो आपका प्लेटलेट्स करता है। लेकिन आपका हिपैरिन क्या करता है, तो हिपैरिन बॉडी के अंदर पाए जाने वाले ब्लड ग्रुप को रोकने का कार्य करता है। चलो बहुत अच्छा बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शीत रक्त का रक्तकारी प्राणी है? क्या कह रहा है, which of the following is a cold blooded animal. बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये तो मेरा फेवरेट है। जल्दी बताओ। अंजू सैनी, बच्चे कल आप नहीं आए थे? चलो सचिन कुमार, रोनी, बहुत बढ़िया। मास्टर जी नमस्ते, आरजे बच्चे नमस्ते बच्चा, सचिन, रोनी। तो जल्दी जल्दी बच्चे सेशन को शेयर करोगे। सुमन हजरा, नेहा कुलबू, टॉर्टोइज, बिल्कुल सही जवाब। जो बच्चे टॉर्टोइज यानी कछुआ कह रहे हैं, देखो ये सारे क्या हैं, तो ये सारे के सारे कोल्ड ब्लडेड एनिमल। देखो कोल्ड और वार्म में क्या अंतर है, जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं और जो वार्म ब्लडेड होते हैं क्या होते हैं। देखो जो कोल्ड ब्लडेड का टेम्परेचर क्या, तो इसका टेम्परेचर बॉडी का हमेशा चेंज होता रहता है, इनके बॉडी का टेम्परेचर हमेशा चेंज होता रहता है। लेकिन वार्म ब्लडेड एनिमल के बॉडी का टेम्परेचर हमेशा क्या होता है, तो कांस्टेंट रहता है। क्या रहता है, तो कांस्टेंट रहता है। इस बात का ध्यान दोगे। जैसे हमारे मनुष्य का, तो सर्दियों में भी हमारे शरीर का टेम्परेचर 37 डिग्री 98.4 फ़ारेनहाइट या फिर क्या, या तो क्या बच्चे, या तो क्या, तो हमारा 310 केल्विन होगा। लेकिन जितने ये आपके कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं, इनके शरीर का बॉडी टेम्परेचर चेंज होता रहता है और जिस वजह से ये सर्वाइव नहीं कर पाते और ये क्या, ये हाइबरनेशन की प्रोसेस को करते हैं। तो इसमें क्या, तो ये टॉर्टोइज किस संघ का जीव है, तो आप सभी को पता है कि टॉर्टोइज रेप्टाइल्स का जीव है, जबकि कबूतर क्या है, एविस का है। तो एविस क्या होते हैं, तो एविस आपके वार्म ब्लडेड होते हैं। लोमड़ी और बकरी ये क्या है, तो ये मैमल्स हैं। लोमड़ी और बकरी ये क्या है, ये मैमल्स हैं। और मैमल्स क्या होते हैं बच्चे, तो स्तनधारी जीव होते हैं, जो कि क्या होते हैं, तो वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। इनके बॉडी का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर के क्या होता है, तो इनका टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, लेकिन यहाँ पे टेम्परेचर चेंज होता रहता है। बहुत बढ़िया बच्चे।
कल नेट कंप्लीट हो गया था सर, कोई बात नहीं बच्चे, आ जाओ अगले सवाल में बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, एक गर्म रक्त वाला प्राणी है, कौन सा प्राणी इसमें गर्म रक्त वाला है, जल्दी बता दो। एस्कॉर्बिक ये तो एसिड ही होगा यार। शार्क ये भी क्या है, ये भी कोल्ड ब्लडेड है। स्नेक भी कोल्ड ब्लडेड है। बैट चमगादड़, क्योंकि ये मैमल है बच्चे, क्या है तो मैमल है, इसलिए कैसा एनिमल होगा, वार्म ब्लडेड एनिमल होगा। बहुत अच्छा बच्चे, वेरी गुड। ऐसे ही बच्चे धड़ाधड़ जुड़ते रहेंगे। क्या सुमन हजरा, आप चलो बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो आप सभी। तो जो चमगादड़ है ये एक प्रकार का क्या वार्म ब्लडेड एनिमल है। व्यक्ति के उपवास में 100 ग्राम प्रति लीटर रक्त की उपस्थिति शर्करा की मांग है। ये क्वेश्चन बताओ, ये क्वेश्चन आ गया एग्जाम वाला, और एग्जाम वाला मतलब कौन सा क्वेश्चन, तो dairy milk question, dairy milk वाला क्वेश्चन है। जल्दी बता दोगे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर, 75 क्वेश्चन का आंसर दोगे, 77 का आंसर दोगे। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा बच्चे, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो, वेरी गुड, बहुत अच्छा बच्चे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चे। जो बच्चे जवाब दे रहे हैं, क्या डेयरी मिल्क मुझे सी, नहीं नहीं नहीं, डेयरी मिल्क मुझे चाहिए, सी वाले कह रहे हैं कि सर डेयरी मिल्क मुझे, एबीसीडी मुझे तो देखा नहीं है। चलो नहीं, आप तो गोलगप्पे खाओगे ना, आप तो वाटर बॉल्स खाओगे, है ना, आप तो वाटर बॉल्स खाओगे। बहुत बढ़िया, चलो तो क्या सही आंसर होगा बच्चे, बताओ जल्दी बताओगे इसका आंसर। नेहा कुलभूत पचास सत्तर, अंजू चलो सी। देखो ये एसएससी के एमटीएस का क्वेश्चन है, एसएससी एमटीएस में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो ध्यान दोगे क्या, तो क्या आपका 50 से 70 एमजीडीएल, 50 70 एमजीडीएल जो होता है, एमजीडीएल 50 70 एमजीडीएल, क्या normal fasting sugar blood level as per 10 ml blood in a man is, जो फास्टिंग होता है वो क्या होता है आपके प्रति ग्राम पे 100 एमएल होता है, इस बात का आप ध्यान रखोगे, ठीक है। चलो अगला क्या कह रहा है, रक्तदाब को मापने वाले यंत्र या उपकरण को क्या कहते हैं, रक्तदाब किससे मापा जाता है, फटाफट आंसर दे दो, ये भी एग्जाम वाला है। सर, सर आप पानी पूरी वाले क्वेश्चन नहीं लाते इसलिए डेयरी मिल्क से काम चला लूंगी। तो लो बच्चे ये क्वेश्चन कौन सा है, तो ये क्वेश्चन है आपका पानी पूरी विद एक्स्ट्रा क्या, विद एक्स्ट्रा पूरी, है ना, विद एक्स्ट्रा पानी। अरे कौन सा पानी, तो आप देखते हो कि आप क्या, आप जब जाते हो ठेले पे, ठेले पे आप गोलगप्पा लेने जाते हो, गर्मी का मौसम चल ही रहा है, तो वो क्या, वो एक हाथ से गोलगप्पा भरता आता है, और मान लो आप नहीं देख रहे हो ऐसे, है ना, तो आप कहते हो भैया और स्पाइसी, तो वो और ऐसे करता है, बोलते भैया थोड़ा सा और स्पाइसी, तो फिर वो ऐसे भी कर देता है। इस बात का ध्यान रखना। तो चलो ये पानी पूरी वाला क्वेश्चन है, है ना, चलो बहुत अच्छा।
सी सी बच्चे बिल्कुल, स्फेग्नोमीटर, जो स्फेग्नोमीटर नाम का यंत्र है ये क्या करता है, तो ये ब्लड प्रेशर को मापने का कार्य करता है, है ना। ऐसे भी करेगा, ध्यान रखना इस बात का, बहुत पानीपुरी के शौकीन हो तो ध्यान दोगे क्या बच्चे, तो जो स्फेग्नोमीटर है, तो स्फेग्नोमीटर से क्या, तो आपके बॉडी का ब्लड प्रेशर माना नापते हैं, और ब्लड प्रेशर किसके किसके बीच होता है, तो 80 से 120, 80 120 M M H G, M M H G में आपका नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है। क्या, तो 80 से 120 एम एम एच जी आपका नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है। सर ये एम एम एच जी क्या है सर, तो एम एम एच जी होता है मिलीमीटर ऑफ मरकरी। क्या कह रहा हूं मैं, जो मैं कह रहा हूं सुनो, तो इसे कहते हैं मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी। इसमें पारा धातु भरी जाती है और उसके ही मिलीमीटर को नापते हैं, 80 से 120 एम एम एच जी। बहुत अच्छा बच्चे, एक और रेसिपी हलवा, वो भी बताऊं क्या, चलो बहुत अच्छा बच्चों, अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं कि उच्च रक्तदाब का प्रयोग के लिए होता है। Hypertension is the term used for, हृदय गति दर बढ़ने के लिए, हृदय गति दर घटने के लिए, रक्त में कमी या रक्त दाब में वृद्धि। अब देखो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन हाइपोटेंशन दो कंडीशन होती है, हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन हाइपोटेंशन। हैप्पी कहाँ गई, 79 का डी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया। चलो बहुत अच्छा बच्चे, सभी बच्चे बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, जितने बच्चे भी मौजूद हैं किसी का गलत नहीं आया, इस बात से मुझे खुशी है। तो क्या इंक्रीज इन ब्लड प्रेशर, ध्यान देंगे जो हाइपर, देखो आप एक शब्द याद रखोगे हमेशा, हाइपर मतलब क्या होता है, ज्यादा, हाइपर मतलब क्या, ज्यादा, और एक वर्ड होता है क्या, हाइपो, एक वर्ड होता है हाइपो, हाइपो मतलब होता है कम, है ना, जैसे हाइपोथैलेमस छोटा वाला थैलेमस, हाइपोटेंशन कम टेंशन या ब्लड प्रेशर में कमी, या क्या हाइपोग्लाइसीमिया, है ना, तो क्या ग्लूकोज की कमी, ये सब क्या होता है बच्चे, तो हाइपो मतलब होता है कमी, कम, और जबकि हाइपर मतलब होता है ज्यादा। तो क्या पूछ रहा है, hypertension is a term use for रक्तदाब में वृद्धि। अगर ब्लड प्रेशर में वृद्धि हो रही है तो उसे क्या कहा जाएगा, उसे हाइपरटेंशन कहा जाएगा, ठीक है। चलो बहुत अच्छा बच्चे, कोई बात नहीं सचिन बच्चे, ठीक है, कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो आ गया, अभी तो मैंने बोला हाइपो, हाइपो वर्ड आ गया, अब बताओ ये कोई क्वेश्चन है। चलो अब ये तो, अब ये तो मेरे एक ही वर्ड को बताने से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आ गया। सर मुझे एक ही टर्म के इस्तेमाल करने से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आ गया। नेहा कुलभूत नेक्स्ट, बिल्कुल नेक्स्ट आ गया बच्चे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
सर आपकी बात बीड़ी की डिमांड है, प्लीज सर। चलो बीड़ी वाला क्वेश्चन भी आएगा, तुम सस्ते नशे ही करो। देखो आ गया भाई, क्या हाइपो आ गया, तो अब इसमें गलत कैसे कर दोगे, क्योंकि अभी तो बताया हाइपो मतलब क्या, तो हाइपो मतलब कम बताया ही बताया, तो क्या हाइपो और ग्लूकोज का ग्लूसीमिया, तो रक्त में निम्न शर्करा, low sugar level in blood is what is hypoglycaemia. बहुत अच्छा बच्चे, बहुत बढ़िया, बहुत सही जवाब कर रहे हैं, बिल्कुल अच्छा बच्चे। चलो आज अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, वृक्क की कार्यात्मक इकाई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी कि the functional unit of kidney. तो फंक्शनल यूनिट किडनी की क्या होती है, नेफ्रॉन होगी या न्यूरॉन होगी? जल्दी बताओगे कि नेफ्रॉन होगी या न्यूरॉन होगी, जल्दी बताओगे बच्चे। बहुत ही अच्छा, गुंजन बच्चे भी आ गए हैं हमारे, हमारे गुंजन भी आ गए हैं। तो चलो गुंजन पक्षी आप भी जवाब दो। चलो बहुत अच्छा, गुंजन पक्षी भी आ गई है हमारी, किसी भी दिशा में उड़ सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं इनके बारे में। तो ध्यान देंगे क्या, तो ध्यान देंगे, चलिए तो इसका सही आंसर होगा नेफ्रॉन। तो नेफ्रॉन क्या है, the functional unit of kidney. जो किडनी है, किडनी की फंक्शनल यूनिट क्या होती है बच्चे, तो जो नेफ्रॉन है, नेफ्रॉन किडनी की फंक्शनल यूनिट मानी जाती है। मतलब क्या, एक किडनी में कितने नेफ्रॉन होते हैं, तो ध्यान देंगे तो एक किडनी में लगभग 10 लाख नेफ्रॉन पाए जाते हैं। और नेफ्रॉन ही क्या है कि structural and functional unit of kidney. Kidney की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट किसे कहा जाता है, तो किडनी की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन को कहा जाता है। और किडनी कार्य क्या करता है, तो किडनी का कार्य होता है ब्लड को फिल्टर करने का। ब्लड को फिल्टर करने का कार्य किसका होता है, तो ब्लड को छानने का कार्य किडनी का होता है। और अगर किडनी इस कार्य को नहीं कर पाती, आपकी किडनी फेल हो जाती है, तो किस प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं, तो याद रखेंगे डायलिसिस। एक प्रक्रिया होती है जिसका नाम होता है क्या, डायलिसिस। तो डायलिसिस नाम की प्रक्रिया का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही अच्छा बच्चे, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं जितने बच्चे हैं, बिल्कुल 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 सही जवाब दे रहे हैं। तो डायलिसिस होता है artificial filtering of blood is dialysis. जबकि क्या बच्चे, जबकि ब्लड तो आप जानते ही हो। बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड मेरे लाडलो और लाडलियों। चलो फटाफट अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। कोई बात नहीं, आ जाओ आ जाओ अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं कि which which of the following responsible for water balance in human body. बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा रिस्पॉन्सिबल है आपके बॉडी में क्या करने के लिए, तो वाटर बैलेंस, वाटर को बैलेंस करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, जल्दी बताओगे कि वाटर को बैलेंस करने के लिए आपकी बॉडी में क्या रिस्पॉन्सिबल है। क्या हो गया अंजू बच्चे, फंस रहा है क्या? चलो जल्दी बताओगे कि वाटर को बैलेंस किसके द्वारा किया जाता है। सर नेट को क्या हुआ, अब स्लो हो जाता है, सोना बाबू चलता तब होता है। कोई बात नहीं मनोज बिस्सू। चलो पूनम देवी बहुत अच्छा, रोनी, हिमांशु, किडनी। देखो होता क्या है, ध्यान देना, अभी ध्यान दोगे सारे बच्चे, ध्यान दो, कमेंट रोको, ध्यान दो, ध्यान दो, कमेंट रोकोगे, ध्यान दोगे।
सारे बच्चे कमेंट रोकेंगे और ध्यान देंगे। देखो बच्चे क्या ये जो हिस्सा है ये होता है किडनी वृक्क, और किडनीज में किसकी फॉर्मेशन होगी, यूरिन की फॉर्मेशन होगी। ये यूरिन किसके द्वारा, तो इसे कहते हैं यूरेटर, इसे कहते हैं यूरेटर, इसे कहते हैं मूत्रवाहिनी, इसे कहते हैं मूत्रवाहिनी। यूरेटर द्वारा इसको कैरी किया जाएगा। ये होता है क्या, इसे कहते हैं यूरिनरी ब्लैडर। इसे क्या कहते हैं, तो इसे यूरिनरी ब्लैडर कहते हैं, जिसे कहते हैं क्या, मूत्राशय। जहां पे मूत्र को आश्रय मिलता है तो उसे मूत्राशय कहते हैं, जहां पे यूरिन की स्टोरेज होती है। और ये होता है क्या बच्चे, तो ये होता है यूरेथ्रा। ये क्या होता है बच्चे, तो ये होता है यूरेथ्रा, इसे कहते हैं मूत्र मार्ग, इसे मूत्र मार्ग कहा जाता है। और यही प्रोसेस है क्या आपके बॉडी से यूरिन के बाहर होने की। तो पहला क्या होगा, तो पहला तो किडनी हो जाएगा, दूसरे पे आएगा यूरेटर, तीसरे पे आएगा यूरिनरी ब्लैडर और चौथे पे आएगा यूरेथ्रा। चौथा होगा यूरेथ्रा, तीसरा होगा यूरिनरी ब्लैडर, दूसरा होगा यूरेटर और पहला होगा किडनी। और हाइलम के पास जाकर ये यूरेटर क्या होता है, थोड़ा सा मोटा हो जाता है। इस बात का आप ध्यान रखोगे। बहुत सारे क्वेश्चन इससे आए हैं। Good evening lovely sir, thank you बच्चे, अज्जू थैंक यू, बहुत अच्छा बच्चे, वेरी गुड। ऐसे ही करते रहेंगे सेशन को। चलो बहुत अच्छा बच्चे, आ जाओ आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या लेके आ रहा है। चलो अ, अगला क्वेश्चन है कि क्या which of the following main excretory waste uric acid, जल्दी बताओगे कि निम्नलिखित में से किसका अपशिष्ट यूरिक अम्ल है। याद करो यूरिकोटेलिक, यूरिकोटेलिक बताया था, यूरिकोटेलिक, अमीनोटेलिक और आपका क्या यूरिकोटेलिक, अमीनोटेलिक, ये सारी चीजें बताई थी। गुड नाइट। चलो बच्चे ध्यान दोगे तो क्या जो यूरिक एसिड के रूप में एक्सक्रीशन का कार्य करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, जल्दी बताएंगे। जो यूरिक एसिड के रूप में एक्सक्रीशन का कार्य करते हैं। बहुत अच्छा बच्चे, जो बच्चे पक्षी कह रहे हैं स्पैरो गौरैया, वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। जो बच्चे पक्षी जवाब दे रहे हैं वो क्या, वो बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, है ना। अरे तूफान जिद की है मेरा आशियां गिराने की, अजी तूफान की जिद है मेरा आशियां गिराने की, और मेरी भी जिद है यही आशियां बनाने की। अरे कोई लाख आपकी परीक्षा ले ले, लेकिन जीतेगा वही जो लगातार लगा होगा। अरे सोचो ना कि आपके माँ पापा किस आस में बैठे हैं, और सोचो वो दिन कैसा होगा जिस दिन कहोगे पापा ये मेरा ज्वाइनिंग लेटर, मैं सेलेक्ट हो गया, मैं सेलेक्ट हो गई। सोचो द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, और तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए। भाला फेंको, निशाना लगाओ और अपने लक्ष्य को भेद दो। अरे जो हमसे प्यार करते हैं उनकी तो बात ही नहीं करनी, जो हमसे नफरत करते हैं उनके सामने जॉब लेकर चले गए तो क्या होगा उनका।
उनकी हालत क्या होगी जो हर वक्त आपको हारते हुए देखना चाहते हैं और उनके सामने जॉब लेकर खड़े हो। हाँ भाई बोलो, कुछ कह रहे थे? हालत खराब, किडनी खराब, करते हैं किडनी खराब। During during dehydration which is deficient in the body, ये भी काफी गुड लेवल का क्वेश्चन है, ये भी गुड लेवल का क्वेश्चन है, आंसर करो किसकी कमी हो जाती है, जल्दी बताओगे। सर साइंस का मैराथन, बच्चे क्या मैराथन का उतना सीन नहीं बन पा रहा है, लेकिन आ, देखो आपके एक बार पेपर तो आ ही गया NTPC वाले, अब मैं हर फ्राइडे को मैराथन लूंगा, निश्चिंत रहो। बहुत अच्छा, नहीं शुगर नहीं होगा लाडलो, शुगर नहीं होगा, एक बार ध्यान देना, शुगर नहीं होगा, ए शुगर नहीं होगा। जो बच्चे शुगर जवाब दे रहे हैं आप यहाँ पे गलत हो, ध्यान दोगे जो सोडियम क्लोराइड, क्या सोडियम क्लोराइड, क्या बच्चे NaCl नमक की कमी होती है, किसकी कमी होती है? तो ध्यान दोगे आपके शरीर के अंदर नमक यानी लवण की कमी, यानी कि क्या सॉल्ट की कमी होने से क्या होता है, तो आपको डिहाइड्रेशन होता है। इसलिए आप क्या नमक में चीनी का घोल मिलाकर आप पीते हो जब भी आपको डिहाइड्रेशन होता है। बिल्कुल सही बच्चे, बहुत अच्छा, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ऐसी दवा जो मूत्र उत्सर्जन को बढ़ाती है, एड्रेनलिन, मोनोयूरेटिक, डायूरेटिक, ट्रायूरेटिक। तो जल्दी बताएंगे ऐसी दवा जो मूत्र उत्सर्जन, उत्सर्जन को बढ़ाती है, बताएंगे बच्चे, ऐसी दवा जो मूत्र उत्सर्जन को बढ़ाती है, जल्दी बताएंगे बच्चे, मोनोयूरेटिक, डायूरेटिक, ट्रायूरेटिक। चलो पढ़ने से कोई पागल नहीं होता बच्चे, अज्जू पढ़ने से कोई पागल नहीं होता। प्रतीक्षा रावत, प्रतीक्षा जी स्वागत है आपका मेरी क्लास में, प्रतीक्षा स्वागत है। तो ध्यान देंगे डायूरेटिक जो होता है, medicine which is use for urine secretion, क्या डायूरेटिक, और यहीं से एक ग्लैंड का नाम याद रखना ADH हार्मोन, एक हार्मोन का नाम याद रखना ADH। और ये क्या होता है, ये anti, anti diuretic, anti diuretic hormone होता है। कैसा हार्मोन होता है? एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन होता है। और इसकी कमी होने पर आपके मूत्र में जल की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे आपको बार-बार प्यास लगती है और बार-बार मूत्र विसर्जन का मन करता है, मूत्र विसर्जन होता है और बार-बार प्यास लगती है, और उसी रोग को क्या कहते हैं, तो उस रोग को कहते हैं diabetes, diabetes insipidus, diabetes insipidus. एक डायबिटीज मैलियस होता है, एक डायबिटीज इंसिपिड्स होता है। तो एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन की वजह से होने वाला डायबिटीज इंसिपिड्स होता है, लेकिन बॉडी में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाना डायबिटीज मैलियस होता है। इस बात का ध्यान रखोगे। बहुत अच्छा बच्चों, वेरी गुड, चलो बहुत बढ़िया।
चलो बहुत बढ़िया, सेशन को शेयर करते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे, है ना। The abnormal component of urine, urine का एबनॉर्मल कंपोनेंट क्या है? मूत्र में असामान्य घटक कौन सा है? जल्दी बताओगे कि मूत्र में असामान्य घटक कौन सा है? शेर आ गया, राम राम गुरुजी, राम राम बच्चे। सर आप डॉक्टर हो क्या? नहीं बच्चे, डॉक्टर तो नहीं हूं मैं। चलो बहुत अच्छा बच्चे, इतना सब पढ़ के डॉक्टर बन जाता तो फिर बात ही क्या रहती। चलो <clears throat> चलो जल्दी बताओगे। चलो बहुत अच्छा बच्चे, तो इसका सही आंसर होगा एल्ब्यूमिन। हिमांशु बच्चे बहुत बढ़िया, हिमांशु, अज्जू, ये लड़के बहुत इंटेलिजेंट हैं। जो एल्ब्यूमिन होता है, देखो यूरिया, यूरिया तो भाई ये तो सिंपल सबसे ज्यादा यूरिया होगा, कैरोटीन होगा, कैरोटीन नहीं गलत लिखा है, ये क्या, ये क्रेटिनिन होता है, कैरोटीन नहीं होगा, ये क्रेटिनिन होता है, क्रेटिनिन, जो इंग्लिश में क्या कैरेटीन, क्रेटिनिन होता है। एल्बुमिन, एल्बुमिन क्या? एल्बुमिन एक अंडे का घटक है, अंडे में पाया जाने वाला एक प्रकार का प्रोटीन है, और ये क्या, ये मूत्र का एक असामान्य घटक के रूप में जाना जाएगा। बिल्कुल बच्चे, असामान्य पूछा, सामान्य नहीं। यूरिया कैसे असामान्य हो गया मेरे लाडलो, यूरिया कैसे असामान्य हो गया? जल्दी बताओ क्वेश्चन कि मूत्र का पीएच मान, मूत्र की पीएच वैल्यू कितनी होती है? मैं कमेंट चेक कर रहा हूं आपके कमेंट, बताओ मूत्र की पीएच वैल्यू। अगले सवाल पे, निम्नलिखित में से मूत्र में असामान्य घटक कीटोन बॉडी, ये तो काफी आसान था। क्या कीटोन बॉडी, कीटोन बॉडी क्या होती है? ये असामान्य घटक होती है। जल्दी से मूत्र का पीएच मान बताओ, मूत्र का पीएच वैल्यू, मूत्र की जो पीएच वैल्यू कितनी होती है, जल्दी बताओगे। आ, रेशमी नाज, कॉल my name, नाम ले लिया बच्चे आपका, रेशमी नाज। अल्लू 6.4 नहीं बच्चे, 6.4 नहीं, मूत्र में पीएच का मान कितना होता है? मनीष कुमार कह रहे हैं सर फर्स्ट टाइम क्लास देख रहा हूं, बहुत मजा आ रहा है, डेली क्लास होता है सर। हाँ बच्चे, डेली रात को 10 बजे आपकी साइंस की क्लास होती है। चलो बच्चे आ जाओ, ध्यान दोगे तो मूत्र का पीएच मान 6.4 नहीं 6.0 होता है। 6.4 किसका होता है? तो आपके मिल्क का होता है, मिल्क का होता है, इस बात का ध्यान रखोगे। सर भंडारा करा दीजिए साइंस का, साइंस का भंडारा बहुत जल्द होगा। अब बच्चे सौरभ कुमार का आगे आगे फरमाइश, साइंस का भंडारा मैं डिसाइड करता हूं एक दिन 8 घंटे का भंडारा होगा। चलो बहुत बढ़िया। शनाया खान 7.4, 7.4 किसका होता है बच्चे? तो 7.4 ब्लड का होता है, ध्यान देंगे। चलो बहुत बढ़िया। टीयर्स का पीएच, आपके आंसुओं का पीएच आप बताओ कितना होता है, फिर मैं बताता हूं। चलो बहुत अच्छा, साइंस का भंडारा बहुत जल्द रखने वाला हूं। चलो भ्रूण का एलेंजेट किसमें सहायक है? एलेंटोज ऑफ फीटस, ये बताओ क्वेश्चन, कितना बढ़िया क्वेश्चन है ये। मतलब इस ये क्वेश्चन क्या है बच्चे? तो ये क्वेश्चन एक लेवल का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया तो मान लो 90% बच्चे गलत करेंगे। जल्दी से आंसर कर दो, ये एक लेवल का क्वेश्चन है। Reshmi Naz sir very nice class, thank you मेरी लाडली।
चलो प्रतीक्षा रावत, ब्लड इतना ही, चलो कोई बात नहीं, बहुत अच्छा। रोनी कह रहे हैं ए, बहुत अच्छा बच्चे रोनी, बहुत अच्छा। हैप्पी स्किप नहीं करेंगे, या तो सही करेंगे या तो गलत करेंगे, स्किप नहीं करेंगे लाडली, लाडली यहां स्किप नहीं करेंगे, एग्जाम में स्किप करेंगे, ठीक है, एग्जाम में स्किप कर सकते हैं, यहां स्किप नहीं, यहां सही या गलत, और एग्जाम में भी स्किप नहीं, वहां तो सिर्फ और सिर्फ सही होगा। तो उत्सर्जन जो एलेंटोज होता है, भ्रूण का एलेंटोज किसमें सहायक है, तो उत्सर्जन। देखो ऐसा कहा जाता है कि जो बच्चे गर्भ में होते हैं वो न्यूट्रिशन कहां से लेते हैं, तो प्लेसेंटा, मां के गर्भ में प्लेसेंटा नाल होती है, उस नाल से बच्चे क्या करते हैं, तो न्यूट्रिशन लेते हैं। लेकिन एलेंटोज क्या होता है, तो एलेंटोज भी एक पाइप होती है जिससे क्या वो बच्चे क्या एक्सक्रीशन की प्रोसेस अपने मां के गर्भ से ही करते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा बच्चों, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ध्यान देंगे, निम्नलिखित में से कौन सा अंग जल, वसा व दूसरे अपशिष्टों का उत्सर्जन करता है? In which of the following excrete water को भी करेगा, फैट को भी करेगा एंड डिफरेंट वेस्ट कैटाबॉलिक को करेगा। अब बताओ ये कौन सा है? अब बताओ मेरे बच्चे, वाटर भी कर रहा है, फैट भी कर रहा है और डिफरेंट वेस्ट कैटाबॉलिक भी कर रहा है। 89 का क्वेश्चन का आंसर कर दो तो जानू, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन। सर फिजिक्स, फिजिक्स कराऊंगा कल, आपकी फिजिक्स की क्लास होगी, आप निश्चिंत रहो। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। 89 ए बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे। जो किडनी होती है, वृक्क, वृक्क को क्या कहते हैं? मुख्य उत्सर्जी अंग। The main excretory organ is kidney. और किडनी ही क्या करती है? सभी अपशिष्ट पदार्थों का, वाटर का, फैट का आपकी बॉडी से एक्सक्रीशन करने का कार्य कौन करता है? तो किडनी करती है। और इसीलिए किडनी को मुख्य उत्सर्जी अंग के रूप में जाना जाता है। बहुत ही अच्छा बच्चों, वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, अल्टीमेट कर रहे हो आप, बहुत ही बढ़िया, अल्टीमेट आज की क्लास तो कर रहे हो आप यार। चलो आ जाओ अगले सवाल पे बढ़ते हैं। हेमिकॉर्डेटा किसकी सहायता से उत्सर्जन करते हैं? In hemichordate excretion takes place Malpighian tubule, pronephric kidney, mesonephric kidney या पोस्ट जाइफ्रेज क्या तो किडनी। ये भी क्वेश्चन देखो, अब क्वेश्चन का लेवल, अब लेबल देखो, लेबल लेके आ गया अब मैं, अब अब क्या, अब लेबल से आकर लेबल पे काम बनेगा, है ना। चलो बताओ सर, बीड़ी का डिमांड है, मिल जाएगी सस्ते सस्ते के लिए, क्यों पागल हो रहे हो, बीड़ी की डिमांड हो जाएगी। चलो बहुत अच्छा बच्चे, बहुत ही बढ़िया, अल्टीमेट, बहुत बढ़िया। Option number C mesonephric kidney, गलत जवाब। हिमांशु साहू, बाबू भैया गए हैं बारात लेकर, है गधे। Sir you are, your speech is awesome, thanks my dear, thanks. Sir आपने मेरी बात मान ली। बी बी ए। तो देखो Diwakar Kumar, you are ultimate here, you just say ultimate answer, Malpighian tubule. चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तो ध्यान दोगे बच्चे क्या, जो मल्फीगियन ट्यूब्यूल होता है, मल्फीगियन ट्यूब्यूल क्या होता है, तो ध्यान दोगे। अब मेरे लाडलों, मेरे लाडलों, मेरे लाडलियों ध्यान दोगे। देखो जो आपकी बॉडी में क्या मौजूद होता है, तो आपकी बॉडी में मौजूद होता है, ध्यान दोगे क्या, तो बॉडी में मौजूद होता है क्या बच्चे, तो लाडले और लाडलियों आपकी बॉडी में मौजूद होता है क्या, तो किडनी। किडनी में नेफ्रॉन, किडनी में क्या होगा, तो किडनी में नेफ्रॉन, और नेफ्रॉन में क्या होगा, तो नेफ्रॉन में ध्यान दोगे क्या होगा, तो नेफ्रॉन में ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस होगा, और क्या, और ग्लोमेरुलस होगा, और साथ ही साथ क्या होगा, Bowman's capsule, Bowman's, Bowman's capsule, glomerulus होगा और बोमैन्स कैप्सूल होगा। और बोमैन्स और ग्लोमेरुलस कैप्सूल ये मिलकर बनाते हैं क्या, हेनले का चाप, लूप ऑफ हेनले, हेनले का चाप, लूप ऑफ हेनले बनाते हैं। और जहां पे ये टर्न होता है वही जगह कही जाती है मल्फीगियन ट्यूब्यूल। जहां पे ये जगह टर्न होती है उसी टर्न को कहते हैं मल्फीगियन ट्यूब्यूल। इस बात का ध्यान दोगे। तो किडनी में नेफ्रॉन, नेफ्रॉन में क्या, ग्लोमेरुलस, बोमैन्स कैप्सूल, ये जहां मुड़ेंगे हेनले का चाप और वहीं पे बनेगा मल्फीगियन ट्यूब्यूल। इस बात का ध्यान रखेंगे। बहुत ही बढ़िया, thanks sir, आपने सुन ली। साइंस बहुत कमजोर है, साइंस कमजोर थी, है नहीं, साइंस कमजोर थी, अब नहीं रहेगी, एकदम निश्चिंत रहो लाडले। चलो लाडले एकदम निश्चिंत रहोगे, यहीं से सारे क्वेश्चन आएंगे। आ, निम्नलिखित में से किसमें कपाट रहित हृदय, ये देखो क्वेश्चन यार, ये देखो, मतलब दिल ले जा रहे हैं ये सारे क्वेश्चन, ये सारे के सारे क्वेश्चन दिल ले जा रहे हैं, है ना। जैसे दिल ले गई कुड़ी गुजरात दी। सर आप भगवान का छठवां रूप हो, अरे छठवां रूप भगवान का समझा नहीं लाडले, लाडले समझा नहीं मैं। बहुत बढ़िया लाडले, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। किसमें वॉल्व नहीं होते? अरे यार ये कोई क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सो, सोचो ना, इतना बढ़िया क्वेश्चन। अरे यार उभयचर होंगे, उभयचर में आता है क्या मेढक, और मेढक की हम क्या, हम स्कूल में सर्जिकल करते थे ना, मेढक को काटते थे चीरते थे, अब तो बैन हो गया। क्यों? क्योंकि ये ह्यूमन जैसा इसका एनाटॉमी होती है, तो मेढक में वॉल्व होते हैं। फिश, नेहा, कुलभूत, दिवाकर, पप्पू, शनाया, पप्पू, मनोज, अज्जू, बहुत ही बढ़िया बच्चे, चलो चलो बच्चे बहुत ही बढ़िया। क्या तो फिश, मछली के जो हार्ट होते हैं, अरे वाह मेरे लाडलो, अरे वाह। तो मछली के जो हार्ट होते हैं वो कैसे होते हैं? वॉल्वलेस होते हैं। ये क्या होते हैं? तो कपाट रहित होते हैं। बहुत बढ़िया। आप में भगवान नजर आता है सर जी, अरे जान लोगे क्या? हाँ भगवान नजर आता है नहीं। चलो आगे बढ़ो मेरे लाडले कि दूध के वितरण में पूर्व उसके स्थायीकरण हेतु कौन से ताप, अरे लो, अरे लो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा question. The heat treatment applied to milk before distribution to the stabilise and to remove disease causing bacteria is called. इसका आंसर तो देख के ही टिक मारने का मन कर रहा है, मेरे को ही टिक मारने का मन कर रहा है, लेकिन तुम मारोगे टिक, ये तो मुझे ही देख के टिक मारने का मन कर दे रहा है। 92 का ए, 92 का ए, क्या क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है। जो बच्चे 92 का ए कह रहे हैं सारे के सारे बहुत अच्छे हैं। ध्यान दोगे, पाश्चुरेशन दो विधियां होती हैं पॉस्चुरेशन की, पॉस्चुरेशन, पॉस्चराइजेशन की दो विधियां होती हैं। एक होती है L T H T, low temperature holding method. Low temperature holding method में अड़सठ डिग्री सेल्सियस पर दूध को 32 मिनट तक रखा जाता है। कितने मिनट तक? 32 मिनट तक, सॉरी नहीं 32 नहीं, सॉरी कितने मिनट तक, तो ध्यान दोगे 15 मिनट तक रखा जाता है दूध को, 15 मिनट तक रखा जाता है। और दूसरा जो होता है high temperature holding method, high temperature holding method, और इसमें क्या, इसमें 72 डिग्री सेल्सियस पर दूध को 15 सेकंड के लिए रखा जाता है। और यही होता है पाश्चराइजेशन, जो कि लुई पाश्चर द्वारा दिया गया था। इसे कहते हैं पाश्चरीकृत या पाश्चराइजेशन मिल्क। बहुत ही बढ़िया, अल्टीमेट अल्टीमेट अल्टीमेट, बहुत बढ़िया बच्चे, गुलू बाबा बहुत बढ़िया, 62.8, नहीं वही 62 के लमसम। चलो आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन क्या कहता है, तो अगला क्वेश्चन कहता है कि मानव शरीर का कौन सा अंग नाभिकीय विकिरण से अधिक प्रभावित होता है? Which part of human body is first highly affected by nuclear radiation? ये भी पूछने वाली बात है, तुम क्या पूछ गए और किससे पूछ गए, इसी बात पर शायरी हो जाए, हो जाएगी शायरी। चलो ये भी कोई पूछने वाली बात है शायरी, तो चलो ना एक शायरी ही सुन लो, सुन लो शायरी, है ना। <clears throat> चलो सुनाता हूं, सुनाता हूं, सोचने दो। हाँ कि क्या बच्चे सुनो कि तू नहीं दिल में तेरा निशां बाकी है, अरे तू नहीं दिल में तेरा निशां बाकी है, बुझ गई आग मोहब्बत की मगर धुआं बाकी है। तू नहीं दिल में तेरा निशां बाकी है, बुझ गई आग मोहब्बत की मगर धुआं बाकी है। जिस जगह हमने कैलेंडर में जुदाई लिखी वहां तारीख मिलने की अभी एक बाकी है। और मैं तेरे बेवफा होने से परेशान नहीं, अजी मैं तेरे बेवफा होने से परेशान नहीं, अभी तो दिल लगाने को सारा जहां बाकी है। तो इसी बात पे बताएंगे आंसर स्किन। स्किन जो होगा कौन सा part human body affected by nuclear radiation? तो न्यूक्लियर रेडिएशन से त्वचा, सबसे पहले त्वचा क्या बच्चे प्रभावित होती है। बहुत बढ़िया, लंग्स नहीं, स्किन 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 स्किन। बहुत अच्छा बच्चे। अरे मेरी मोहब्बत की कहानी को जब सुनेंगे लोग, अरे मेरी मोहब्बत की कहानी को जब सुनेंगे लोग, या तो इश्क करेंगे या इश्क छोड़ देंगे लोग, या तो इश्क करेंगे या इश्क छोड़ देंगे लोग। चलो आ जाओ। पक्षियों में एकल होता है, क्या होता है? The birds usually have single word, testis, ovary, lungs या किडनी। जल्दी बताओ मेरे लाडलों, जल्दी जल्दी बताओ। चलो कोई बात नहीं, जो टूटा है तो क्या हुआ, चलो <clears throat> बहुत अच्छा। डी, ऑप्शन नंबर डी, बहुत अच्छा बच्चे। कौन बच्चा है ये? राहुल कुमार, राहुल कुमार, हिमांशु, अज्जू, हिमांशु, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अल्टीमेट, अरे अल्टीमेट अनकंडीशनल, और क्या, और क्या कहते थे वो हमसे कि अल्टीमेट है, अनकंडीशनल है, और पता नहीं क्या कहते थे वो। अरे बड़ा करीब लाकर उसने मुझे बताया, अपने बड़े करीब लाकर उसने मुझे बताया कि दूर कैसे करते हैं, कि दूर कैसे करते हैं, है ना। हमारे शरीर की त्वचा के नीचे वसा की परत किसके प्रतिरोध के रूप में कार्य करती है? ये देखो ना, ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा दिमाग वाला आ गया। Fat present below the skin surface in our body act as a barrier against, किसके बैरियर के अगेंस्ट कार्य करती है? जल्दी बता दो, जल्दी बता दो मेरे चुन्नू मुन्नू लोग, अब मेरे हीरा, अब मेरा चुन्नू मुन्नू लोग, जल्दी बता दोगे। जो मेरे चुन्नू मुन्नू हैं, जो मेरे हीरा लोग हैं, फटाफट आंसर करोगे। अरे ताली नहीं ठोको, लाइक ठोको, है ना, लाइक ठोको। चलो बहुत बढ़िया। तो क्या कह रहे हैं बच्चे, 95 का A, loss of heat from the body, शरीर से जो हीट का लॉस होता है वही क्या बच्चे, यही क्या हमारे शरीर में वसा की परत इसी का कार्य करती है, और इसीलिए वसा को थर्मल इंसुलेटर के रूप में जाना जाता है। किस रूप में आता है? तो थर्मल इंसुलेटर के रूप में जाना जाता है। तो बच्चों ध्यान दो, अब मेरे बच्चों ध्यान दो, जल्दी से जल्दी क्या अपने टैब को स्विच करो, अपने टैब को स्विच करो और आ जाओ रीजनिंग की क्लास में। रीजनिंग की क्लास में फटाक से आ जाओ, आ जाओ फटाक से अपने टैब को स्विच करो और टैब को स्विच करते ही रीजनिंग की क्लास में आओ। और आज की बायो क्लास यहीं पर रोकते हैं, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू, हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद और थैंक यू। जल्दी आ जाओ बच्चों।